आप लोगों ने कहावत हो सुनाई होगा जो डर गया वो मर गया इसके बारे में आपने कभी सोचनेया कोशिस किया है आपके दिमाग में ऐसा कभी आया है ये स्लोगन को ये प्रोभव को ये थौट को क्यों ऐसा बनाया गया है और किसने कहा है कि असल में जो इंसान डर जाते वो मर ही जाते हैं और यह कितना सही है वही मैं आपको इस वीडियो के मादिया प्रूफ करूँगा और 100% प्रूफ करके आपको मैं गैरेंटी कर साथ बताऊंगा कि यह प्रोभा वसल में सही है या नहीं आज का टॉपिक आपके लिए बहुत इंट्रेस्टी होने वाला है क्योंकि आज का स्टोरी जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हो और डरावना है इसलिए मैं आपको यह करना चाहता हूँ बिना स्किप किये वीडियो को पूरा देखिएगा तो चले बिने इस देरी के इस सामने ही रहता है इसलिए उन दोनों में बहुत गहरा दोस्ती रहता है अब देखते देखते बहुत इन भी जाता है उन लोगों का वी उमर हो चुका है आज से आज से कोई तो पावर है, जो उन लोग को अपने बस में कर लेता है, किसान का अपने उपर कोई भी काबू रहता नहीं है, और जो रामू रहता है, वो कहता है, मैं भी भगवान है, तो भूत भी है, पर जो मुहमद रहता है, वो अपने आप को बहुत बड़ा बनाता है, हमेशा कहत मेरे दादा ने बहुत भूत को पकड़ा है, पर दादा ने हवा को बांद के रख दिया था, इतना बड़ा-बड़ा बात करता है, उसके बाद को कोई विश्वास नहीं करता है, और कहता है, मैं तो उन लोगों के संगे बड़ा हुआ हूँ, जो जार्फू करता है, इसलिए म तुम संसान चले जाओ, जहांबे मरे इंसान को जलाया जाता है, और रात के बारावजे जाकर वहां में चूपचा बैठे रहना, पर एक बात याद रखना, पीछे से अगर कोई भी आवाज आए, तो होस्यारी करने का ज़रुवत नहीं है, चूपचाओ तुम जैसे बैठ तुमें टेंसर लेने के ज़रुवत नहीं है, और उसी रात को बारावजे मोहमद संसान चला जाता है, वहां पे एक बेंच लगा रहता है, बेंच में जाकर बैठ जाता है, और बैठने के बाद वहां पूरा संसान रहता है, वहां पे कोई भी इंसान रहता है नहीं है, पी देख रहा है, मोहमद वहां पर मरा पड़ा हुआ है, यह सुन कर आपके भी मन में चल रहा होगा, मोहमद वहां पर कैसे मर गया, इस प्रकार से इसका मौत हो गया, तो चलिए उसके बारे में आपको पूलर डीटेलने बताता हूँ, सबसे पहले मैं आपको यह कहना चाहता हू समसान में, जहां पर हिंदू लोगों का लास जलाया जाता है, वहां पर कोई भी भूत का आवास होता नहीं है, कि तो वहां पर अगनी जलता है, तो उसका मौत की इस प्रकार से हो गया, आपके मन में यही चल रहा होगा, उसके पोस्टम रिपोर्ट में क्या ऐसा बाहर आ कि देख कर सब इसान चाऊंग है, तो चलिए आपको शौखने के ज़रुवत नहीं है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, वह जाकर जब सीटे बैठा थे वहां पर बिल्कुल ओके था, कोई भी दिक्कत का बात नहीं था, वह आराम से हवा खा रहा था, उसके कोई परिशान अगर आपने दर पर काबू नहीं किये, तो डर एक दिन आपको ले भीतेगा, और असल में जो प्रभव है, कि जो डर गया, असो मर गया, ये असल में हन्दर में होता है, इसलिए इस दुनिया में 95% दर के वज़े से ही कोई काम करते नहीं है उनके मन में डर रहता है कि लोग क्या सोचेंगे उनके मन में डर रहता है कि आगे अगर कुछ नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगा अगर किसी इंसान के छोटे से ब्रेन में इतना डर हो तो कैसे किसी भी काम कर सकता है इसलिए मैं आपको इस वीडियो के मादे में से यही काना चाहता हूँ डर क्या कर सकता है इस कहानी से आपको प्रूफ हो गया होगा और मैं आपको इस कहानी के माधिन में क्या समझाना जाता था वो आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि इससे जादा मुझे कुछ कुछ कहने का जरूरत नहीं है पर मैं आपको इससे इतना ही कहना चाहता हूँ और आप किसी भाँ से डर लगता है तो डरने का जरूत नहीं उसे face करने का जरूरत है कि एक बार आप उसे face कर लिजेगा तो लाइफ टाइम के लिए वो दूर हो जाएगा महमद को वहाँ पर यह पता नहीं था कि समसान के भीतर में कोई भूत का वास होता नहीं है कोई भूत कोई भी हवा उसे हाथ लगा नहीं सकता है और उसके मन में जो डर था कि पीछे से किसी का आवाज आएगा अगर मैं घूम गया तो मुझे अपने साथ में लेकर चला जाएगा इसलिए जब कीलू उसके कॉलर हो फसा वो इस परकार से डर गया कि फिट से उसका आख खुला नहीं और वहीं बैठे बैठे ही वो मर गया इससे जाद मुझे आपको कुछ कहने के ज़रूरत नहीं है आपको पूरा कहाने समझ में आ गया होगा और डर का जो असलिये परिवासा क्या होता है वो आपको पता चल गया होगा आज के लिए बस इतना ही आप में जाने पहली बाद चानल सब्सक्राइब को लेए बेर आगर को प्रेस करें और में वीटोर पहली बाद यूटोर लाइक और फिर्म सेखर थेंक यू